नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अनीता विमल और मेरी बगिया में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करेंगे एक ऐसे plant के बारे में जिसको हम जितना देखते हैं उतना ही हमें खूबसूरत लगता है, क्योंकि इसके साथ हमारी बचपन की यादें जुड़ी हुई हैं। मैं बात कर रही हूँ morpankhi के plant की। जैसे कि हम बचपन में जब स्कूल जाते थे तो इसके पत्ते, ये morpankhi के plant है और इसके पत्ते तोड़कर हम अपनी कॉपी किताबों में डाल लेते थे, संभाल के रखते थे, ये सोच के कि ये विद्या का पौधा है और इससे हमें बहुत अच्छी पढ़ाई लिखाई हम कर सकेंगे। तो आप भी ऐसा करते थे क्या अपने बचपन में? अगर हाँ तो आप मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं। तो क्यों ना इस खूबसूरत पौधे के बारे में आज हम बात करें कि इसकी हम किस तरह से देखभाल कर सकते हैं, और साथ ही इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी कुछ important tips कि इसको हम किस तरह से अच्छी तरह से मेंटेन कर सकते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये है morpankhi का पौधा, इसको thuja plant भी कहते हैं। ये देखिए इसके पत्ते कितने छोटे-छोटे बारीक होते हैं और ये दोनों तरफ से एक जैसे होते हैं, यानी कि उल्टा सीधा इसमें कुछ नहीं होता है और दोनों तरफ से ये फ्लैट होता है तो दोनों तरफ से एक जैसे दिखते हैं। ये गर्मियों का पौधा है और गम-, गर्मियों में जो है ये बहुत अच्छी तरह से ग्रो करता है और इतना ज़्यादा ये ग्रीन हो जाता है और इतना ब्यूटीफुल सुंदर लगता है कि हमारे garden की इससे बहुत शोभा बढ़ जाती है। कहते हैं दोस्तों कि इस पौधे को हमेशा जोड़े में ही लगाना चाहिए, जिससे घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। और ख़ास करके मेन डोर के दोनों तरफ एक-एक पौधा लगाते हैं, जो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और साथ में इससे घर में prosperity, खुशहाली बनी रहती है। Thuja plant को दोस्तों अगर आप ground में लगाते हैं तो फिर ये इसकी हाइट बहुत लंबी हो जाती है, यानी कि 60 से 70 फीट तक ये पहुंच जाता है। लेकिन अगर आप इसको pot में लगाते हैं तो फिर इसकी हाइट 5-6 फीट तक भी मैक्सिमम जा सकती है। लेकिन pot में लगाने के लिए इसके सॉइल मिक्सचर का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने यहाँ पर लगा रखा है, तो जब मैंने इसको प्लांट किया था लगभग 1.5 साल पहले, तो मैंने इसमें 30% जो है गार्डन सॉइल लिया, 30% मैंने, अ, कंपोस्ट लिया, कोई भी कंपोस्ट आप ले सकते हैं, और 30% जो है मैंने इसमें सैंड डाला और साथ में मैंने थोड़ा सा नीम खली और कोकोपीट भी मैंने इसमें डाल दिया था, क्योंकि कोकोपीट जो है इसमें मॉइस्चर रिटेन करता है सॉइल में, जो इसके लिए बहुत अच्छा रहता है। तो इस तरह आप इस पौधे को वेल ड्रेन सॉइल में लगाएं, जिससे कि इसमें वाटर लॉगिंग ना हो, नहीं तो रूट रॉटिंग का डर रहता है। इस plant को आप डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, क्योंकि डायरेक्ट सनलाइट में जो है इसके लीव्स बर्न हो जाते हैं। तो हमेशा इसको ऐसी जगह पर प्लेस करें जहाँ पे, अ, 3-4 घंटे की इनडायरेक्ट सनलाइट इसको पड़े। आप ग्रीन शेड के नीचे रख सकते हैं, या फिर जैसे अगर आप इसको इंडोर रखते हैं तो आप इसको ऐसी जगह रखें जहाँ पे इसको छन कर धूप आती हो, विंडो के पास आप रखें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Thuja plant या फिर morpankhi के plant को बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है। एक तो मैंने आपको बता दिया, जब आपने सॉइल मिक्सचर बनाया था तब आपने डाल दिया था, फिर जब आप इसका सीज़न शुरू होता है तब आप इसमें वर्मी कंपोस्ट या फिर काउडंग कंपोस्ट इसमें एक बार दो दो मुट्ठी बारह इंच के गमले में डाल दीजिए और उसमें पानी डाल दीजिए। जैसे फरवरी और मार्च के महीने में आपने ये कर लिया। उसके बाद जो है हर महीने जो है आप एक बार वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट उसका लिक्विड खाद इसमें डाल दीजिए, या फिर आप उसमें जो है मस्टर्ड केक को भी आप भिगो के उसका लिक्विड फर्टिलाइज़र बना के इसमें डाल सकते हैं। महीने में एक बार बहुत ज़्यादा सफिशेंट है, उससे ज़्यादा इसमें ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से जो है इनके लीव्स हरे भरे रहेंगे और काफ़ी अच्छी ग्रोथ होगी इनकी। तो अब आते हैं इसकी वाटरिंग पे कि इसको हमने कब, कितना और कैसे पानी देना है। इसमें आपने नॉर्मल वाटरिंग करनी है, जैसे गर्मियों में आप इसकी मिट्टी को सूखने ना दें और दिन में दो बार तो ज़रूर पानी डालें। जैसे कि हमारे यहाँ बहुत गर्मी पड़ती है, अराउंड फोर्टी डिग्री या उससे भी ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, तो ऐसे में दो बार पानी डालें और पानी इस तरह से डालें कि पूरा आप इसको डीप वाटरिंग करते, जिससे कि जो है पानी पूरा जड़ों को भिगोते हुए ड्रेन होल से बाहर निकल जाए। तो इस तरह से आप पानी डालें। और अगर आप सर्दियों में पानी डाल रहे हैं तो इसमें छः सात दिन में अगर एक बार भी डालते हैं तभी भी चलेगा, लेकिन आप ध्यान रखें कि अगर मिट्टी गीली है तब तो आप पानी मत डालिए, लेकिन अगर सूख गई है तो फिर आप दिनों को मत गिनिए और अपने हिसाब से आप इसमें पानी डालिए। बस इतना ध्यान रखना है कि इसमें वाटर लॉगिंग नहीं होनी चाहिए और इसकी जो मिट्टी है थोड़ी सी नमी वाली रहनी चाहिए। Thuja के plant को हम तीन तरह से प्रोपोगेट कर सकते हैं। पहला मेथड जो है वो मैं आपको बताऊंगी एयर लेयरिंग का, लेकिन ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है तो इसको हम इस वीडियो में डिस्कस नहीं करेंगे। और दूसरा जो मेथड है वो है सीड से। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं ये बहुत सारे सीड लगे हुए हैं, अभी ये मैच्योर नहीं हुए हैं। जब ये मैच्योर हो जाते हैं तो ये ब्लैक कलर के हो जाते हैं और ये एक्चुअली कोन है, जैसे पाइन कोन होता है ना, तो इसी तरह से जो है ये morpankhi के कोन है और इसके अंदर सीड होते हैं। जब ये पक जाता है तो ये ब्लैक कलर का हो जाता है और इसमें क्रैक्स आ जाते हैं और वो क्रैक्स अपने आप ही बड़े होते जाते हैं और सीड बाहर आ जाता है। तो इस तरह से जो है हम इसको सीड को मॉइस्चर फ्री करके फिर हम इसको बो सकते हैं। तो इस तरह से जो है बहुत सारे पौधे जो है इसे तैयार कर सकते हैं। थर्ड मेथड है इसके स्टेम कटिंग से। तो उसके लिए जो है आपको पाँच से छः इंच का स्टेम लेना पड़ेगा। जैसे आपको ये मैं ये दिखा रही हूँ, इतना आप ले लीजिए, इसको कट कर लीजिए, 45 डिग्री एंगल में करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और फिर आप इसको या तो फिर खाली सैंड में लगा लीजिए या कोकोपीट और सैंड का मिक्सचर बना लीजिए या फिर वेल ड्रेन सॉइल में भी आप लगा सकते हैं। लेकिन इसके जो स्टेम को है आप या तो फिर एलोवेरा के जेल में आप इसको डिप करें या फिर किसी भी रूट पाउडर में, रूट हार्मोन में या फिर दालचीनी के पाउडर में डिप करके आप इसको लगा दीजिए। थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और सेमी शेड जगह पे रख दीजिए। बस आपने उतना करना है, इसमें बहुत ज़्यादा वाटरिंग नहीं करनी है। बस मिट्टी को थोड़ा सा गीला रखना है या कोकोपीट को थोड़ा सा गीला रखना है। और इस तरह से जो है इसमें रूट स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन थोड़ा टाइम लगता है, जैसे एक से डेढ़ महीने तक का टाइम लग सकता है। और उसके बाद आप बहुत सारे एक plant से बहुत सारे स्टेम कटिंग के थ्रू बहुत सारे पौधे आप तैयार कर सकते हैं।
एक इंपॉर्टेंट पॉइंट कि हम इसको किस तरह से खूबसूरत रख सकते हैं और शेप में रख सकते हैं, तो वो है प्रूनिंग के द्वारा। तो इसकी जो प्रूनिंग है आप फरवरी और मार्च के महीने में कर दीजिए, लाइट प्रूनिंग करिए और गर्मियों में जब इसका टाइम आता है तो ये अच्छा ग्रोथ लेता है, नहीं तो आप बरसात के टाइम में जैसे जुलाई अगस्त में भी आप इसकी प्रूनिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से जो है प्रूनिंग बहुत ज़्यादा नहीं करनी है, बस हल्का सा आपने बहुत लाइट प्रूनिंग करनी है जिससे कि ये शेप में रहे और जहाँ से प्रूनिंग होती है तो ऑब्वियसली नए शूट्स निकलते हैं तो प्लांट ग्रो भी करता है और थिक होता जाता है। तो इस तरह से जो है शेप में आप इसको रख सकते हैं। तो अब बारी है इंपॉर्टेंट टिप्स की। टिप नंबर वन, thuja के plant को बहुत ज़्यादा कड़ाके की सर्दी या फिर बहुत गर्मी से बचाने के लिए आप ऐसा कर सकते हैं, एक तो इसकी लोकेशन को चेंज कर सकते हैं अगर आपका गमले में है, नहीं तो आप ऐसा कर सकते हैं कि कोई भी पुराना कॉटन का कपड़ा ले लीजिए या फिर कोई बेडशीट ले लीजिए और उसको कवर कर दीजिए, जिससे जो है ठंडी से और या फिर गर्मी से ये बचे रहेंगे। टिप नंबर टू, thuja का plant बिल्कुल भी इंडोर plant नहीं है, तो इसको आप इंडोर मत रखिए। अगर शौक लगता है थोड़ा सा रखने के लिए तो आप सिर्फ एक दो दिन के लिए रखिए, उसके बाद इसको बाहर रख दीजिए जहाँ पे इसको नेचुरल हवा, पानी और सनलाइट मिलती रहे। टिप नंबर थ्री, thuja के plant में अक्सर मकड़ियाँ जाला बना लेती हैं और उसमें कीड़े भी अपना घर बना लेते हैं, तो ऐसे में इसकी साफ सफाई का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आप इसमें सोपी वाटर में नीम ऑयल डाल के इसको हफ्ते में या पंद्रह दिन में एक बार पूरी तरह से साफ करें और ये काम आप मॉर्निंग में करें, क्योंकि इसमें फिर नमी रह जाएगी तो फिर से इसमें पेस्ट अटैक का डर रहेगा, तो उसके, उससे बचाने के लिए ये काम आप सुबह ही करें। टिप नंबर फोर, thuja के plant में इस तरह से ये सीड्स लगे हुए देखने में तो अच्छे लगते हैं, लेकिन इसकी हमें ज़रूरत नहीं होती है, तो इसलिए जो है हमें इनको तोड़ के डिस्कार्ड कर देना चाहिए, या फिर आप इसको इसी की मिट्टी में इस तरह से डाल के गुड़ाई कर दीजिए। ये मिट्टी में बहुत जल्दी से डिकम्पोज हो जाते हैं, क्योंकि अगर हम इसको सीड को इसी में रहने देंगे तो plant मैच्योर हो जाएगा, इसकी ग्रोथ रुक जाएगी और धीरे-धीरे ये सूख जाएगा। मुझे उम्मीद है दोस्तों आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और अनुभव और कुछ नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।